Hello everyone, welcome to PhD jobs and admissions. So आज इस वीडियो में doctor A P J Abdul Kalam technical university Lucknow के PhD entrance exam 2022 के लिए हम Research Methodology के लेक्चर सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। सो, मैं आप लोगों को बता दूं कि इस एग्जाम में अभी कुछ ही दिन बाकी हैं। एट्थ अप्रैल को ये एग्जाम होने वाला है। सो वन वीक से भी कम टाइम अभी आप लोगों के पास रह गया है। सो, जैसे कि आप सभी को पता होगा कि PhD एग्जाम में हमारे पास दो पेपर होते हैं। पेपर वन में हमारे फाइव यूनिट्स होते हैं जिसमें हायर वेटेज Research Methodology को दिया जाता है। सो, अगर आप लोगों ने अभी तक Research Methodology पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है तो भी आप लोग इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि हम आपको गारंटी देते हैं कि अगर आप लोग इस one week regular classes attend करते हो तो वन वीक में आप Research Methodology में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। सो, आप लोग प्ले स्टोर पर जाकर हमारे ऐप ग्लोबल ऑनलाइन को डाउनलोड कर सकते हो एंड then आपको यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी PhD entrance test 2022। सो यहाँ पे Research Methodology and other five units के हम लोग आपको कंप्लीट Study Material प्रोवाइड कराते हैं, जिसमें हम आपको देते हैं full syllabus video lectures, full syllabus notes जिसमें शॉर्ट ट्रिक्स भी अवेलेबल होंगी, most expected multiple choice question series and 1000 plus mock test. So ये लास्ट वीक है, जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट आप लोग अटेम्प्ट करोगे उतना अच्छा आप लोग स्कोर कर सकते हो। सो, इस पेपर वन की फ़ी है रुपीज़ फाइव ट्रिपल नाइन एंड ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग दिए गए WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो एंड हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, हमारा आज का टॉपिक है Research Methodology introduction. तो रिसर्च में इंट्रोडक्शन से हम शुरू करेंगे। अब जैसे कि इसके नाम से ही आप लोगों को क्लियर होना चाहिए कि रिसर्च, सर्च का मतलब होता है किसी चीज़ को ढूंढना। रिसर्च का मतलब होता है कि कोई चीज़ ऑलरेडी हमारे पास है लेकिन हम फिर भी उसी चीज़ पे सर्च कर रहे हैं, उसी चीज़ को सर्च कर रहे हैं, ठीक है। सो बार बार किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे, बार बार किसी चीज़ पे अगर हम लोग सर्च करते हैं, ठीक है, फाइंडिंग्स कुछ नई लेना चाहते हैं, तो उस चीज़ को बोला जाता है रिसर्च। सो रिसर्च क्या है? ये एक केयरफुल एंड डिटेल स्टडी है। किसके बारे में? किसी भी एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम के बारे में, ठीक है। मान लीजिए हमारे पास एक प्रॉब्लम है, किसी भी कोई इशू है हमें, ठीक है। सो, हम उस पर कोई सॉल्यूशन को फाइंड आउट करते हैं, लेकिन हमें क्या लगता है कि ये सॉल्यूशन से हमें सेटिस्फेक्शन नहीं हो रही है, तो हम उसको रिसर्च करेंगे, यानी कि हम कोई दूसरा सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेंगे कि हो सकता है जो फर्स्ट हमारा रिजल्ट था, जो फर्स्ट हमारी फाइंडिंग्स थी, उसमें कुछ कमियां रह गई है, तो इसीलिए हम लोग फिर से उस चीज़ को सर्च करते हैं। That is called research, ठीक है। तो पहली चीज़ आपने ये याद रखनी है कि ये एक केयरफुल एंड डिटेल स्टडी होती है किसी भी एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम के बारे में।
सो, इसके अलावा इसमें बोला गया है कि research is a logical and systematic search. So logical का मतलब है कि अगर हम किसी भी चीज़ को सर्च करना चाहते हैं तो उसमें कुछ लॉजिक्स होते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई प्रॉब्लम में फंसे हैं और डायरेक्टली हम लोग उसका सॉल्यूशन ढूँढने लग जाएँ। कुछ लॉजिक्स लगाने पड़ते हैं, कुछ एक सिस्टमैटिक वे में हम लोगों को स्टेप बाय स्टेप जो है हर एक प्रोसेस को फॉलो करना पड़ता है रिसर्च में, ठीक है। So research is a logical and systematic search for new and useful information on a particular topic, ठीक है। नेक्स्ट बोला गया है it is an investigation of finding solution to scientific and social problems through objective and systematic analysis. तो अब जैसे आप सभी को पता है कि अब यहाँ पे आप लोग पीएचडी की तैयारी कर रहे हो, इधर हम लोगों को रिसर्च करना कंपलसरी होता है पीएचडी में, ठीक है। तो हम किस बारे में रिसर्च करते हैं, कोई भी एक सोशल प्रॉब्लम, कोई भी एक साइंटिफिक प्रॉब्लम होनी चाहिए, या फिर कोई एक इश्यू है जो कि काफ़ी टाइम से सब लोग फेस कर रहे हैं उस पर्टिकुलर फील्ड में, तो हम लोग रिसर्च में क्या करते हैं, उस चीज़ का एक परमानेंट सॉल्यूशन ढूँढने की कोशिश करते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि हमसे पहले काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे आए होंगे जिन्होंने उस टॉपिक को पकड़ा होगा एंड उस पर रिसर्च की होगी, बट मे बी ये हो सकता है कि उनकी रिसर्च कंप्लीट नहीं हुई होगी, कोई ना कोई इश्यूज अभी भी उस पर्टिकुलर टॉपिक में रह रहे होंगे, तो उसी चीज़ को हम लोग बार बार सर्च करते हैं, that is called research, ठीक है। सो I hope ये दो कॉन्सेप्ट्स आप लोगों के क्लियर हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बोला गया है the information might be collected from different sources. So जब हम रिसर्च करते हैं तो जैसे मान लीजिए कि कोई सोशल प्रॉब्लम है, कोई हंगर से रिलेटेड प्रॉब्लम पे हम लोग रिसर्च कर रहे हैं, ठीक है। सो अब डेटा कलेक्ट अगर हम लोगों को करना है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, तो हम लोग डिफरेंट सोर्सेज से कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग इंटरनेट के थ्रू भी डेटा कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, या फिर हम लोग फील्ड में जा कर के लोगों से बातचीत करके, स्लम्स में जा कर के इस चीज़ को देख सकते हैं कि लोग किस सिचुएशन में हैं, कैसे इस चीज़ को रिजॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। तो डिफरेंट सोर्सेज से हम कर सकते हैं, जैसे कि एक्सपीरियंस, ठीक है। ये होता है कि अगर कोई ऐसी फील्ड है जिसमें मैं बोलती हूँ कि मेरा पुराना एक्सपीरियंस है, मुझे पता है कि ये चीज़ कैसे काम करती है, तो उसमें वो चीज़ भी हमें रिसर्च में हेल्प करती है। ह्यूमन बींग्स, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि फील्ड में जा कर के हम लोगों से बातचीत करते हैं, उनके व्यूज़ जानते हैं, ठीक है। बुक्स के थ्रू, जो प्रीवियसली पब्लिश्ड बुक्स होती हैं, जर्नल्स होते हैं, इन सब चीज़ों के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं अपने रिसर्च के लिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये बोला गया है कि research can be lead to new contributions to existing knowledge. यानी कि जैसे मैंने आप लोगों को बताया, ऑलरेडी उस चीज़ के बारे में हम लोगों के पास इंफॉर्मेशन है, उस चीज़ का नॉलेज है, लेकिन उसमें न्यू कॉन्ट्रीब्यूशन क्या आया है, that is called research. अब जैसे मान लीजिए हम लोगों ने देखना है कि इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है, तो ये डेटा हम लोगों के पास ऑलरेडी है कि 2020 में इंडिया की पॉपुलेशन इतनी थी, कोविड नाइन्टीन की वजह से इतने लोगों की मौत हो गई है। लेकिन अगर हमें इस चीज़ को बोलेंगे हम एग्जिस्टिंग नॉलेज, ठीक है, सो इसमें न्यू कंट्रीब्यूशन क्या होगा कि अभी कितने लोगों की मौत हो गई थी एंड नए कितने जन्म हुए हैं, वो सब चीज़ें रिसर्च आती है, ये नया कंट्रीब्यूशन होता है, ठीक है। सो नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, सो इधर एक प्रोसेस बताया गया है रिसर्च का, ठीक है। तो यहाँ पे पहले स्टेप में बोला गया है start thinking of a problem. तो अब सबसे पहले हम लोगों को पता होना चाहिए कि हम लोग किस बारे में रिसर्च करना चाहते हैं। एक प्रॉब्लम हमारे दिमाग में होनी चाहिए। अब जैसे आप लोग मान लीजिए सोशल वर्क में पीएचडी करते हो, ठीक है, या फिर कंप्यूटर साइंस में पीएचडी करते हो, तो आप लोगों के सामने पहले ही सबसे पहले कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। उसके बाद प्रॉब्लम के थ्रू आप क्या करोगे, पॉपुलेट करोगे questions we need answer to, ठीक है। उसके बाद उस प्रॉब्लम में आप देखोगे कि ये ये प्रॉब्लम्स हैं, ये ये हमारे दिमाग में क्वेश्चंस रेज हुए हैं, तो इनका सॉल्यूशन हम किस तरह से निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आप लोग इस बारे में सोचना शुरू करोगे, ठीक है। तीसरे स्टेप में क्या होता है, write the research hypothesis. Hypothesis का मतलब होता है अनुमान लगाना, गेस करना, ठीक है। सो उसके बाद हम क्या करते हैं, रिसर्च में अनुमान लगाना शुरू कर देते हैं कि ये ये पॉइंट्स हो सकते हैं, हम इस चीज़ में इस तरह से डेटा कलेक्ट करेंगे, इसका ये सॉल्यूशन इस तरह से फाइंड कर सकते हैं। ये आता है रिसर्च का थर्ड स्टेप। नेक्स्ट आता है state of goals for the research, कि इस लेवल पे अगर हमारा एक गोल अचीव हो जाता है तो उसके बाद हमारा नेक्स्ट गोल क्या होगा, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो स्टेट ऑफ गोल्स आप लोगों को रिसर्च में पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है हमारे पास create research objectives. So research का हमारा क्या मेन मुद्दा है, क्यों हम रिसर्च कर रहे हैं, तो कहाँ से हमने हमारे दिमाग में कोई प्रॉब्लम आई या कोई प्रॉब्लम हमने फेस की एंड किस तरह से हम उसको कंप्लीट uh, करने के लिए पूरी प्लानिंग कर रहे हैं, ये पूरा प्रोसेस जो है वो रिसर्च के अंदर आता है, ठीक है। सो नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन दी गई है कि रिसर्च एग्जैक्टली होता क्या है। तो एग्जाम में आप लोगों को इसी चीज़ से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि रिसर्च क्या होता है। सो, उन्हीं क्वेश्चंस को थोड़ा सा घुमा के पूछा जाएगा, लेकिन बातें सिर्फ यही होंगी, डेफिनेशन सिर्फ यही होंगी जो मैं आप लोगों को आज इस पूरी वीडियो में बताने वाली हूँ, ठीक है। सो, पहला बोला गया है कि रिसर्च एक मेथड होता है searching for fact in any branch of knowledge, ठीक है। किसी भी फील्ड में हम लोग क्या कर सकते हैं, फैक्ट को फाइंड आउट कर सकते हैं, उससे रिलेटेड डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास it represents an attitude of inquiry, ठीक है, यानी कि हमारे में एक एटीट्यूड होना चाहिए कि हम इंक्वायरी कर रहे हैं, किस टॉपिक पे कर रहे हैं, किस तरह से हम लोग चीज़ों को जो है मैनेज करेंगे। ये एक एटीट्यूड होना चाहिए कि हम लोग फील्ड में जाकर के भी डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगर ये एटीट्यूड आप लोगों में नहीं होगा तो रिसर्च आप लोगों के लिए बहुत डिफिकल्ट हो सकती है।
नेक्स्ट बोला गया है it is an attempt to elicit facts and figures, यानी कि प्रीवियसली, प्रीवियस क्या फैक्ट्स थे, क्या फाइंडिंग्स थी, उन सब चीज़ों को एलिसिट करना है, उन सब चीज़ों को भी हमें मद्देनज़र रखना है। ऐसा नहीं करना है कि ये फाइंडिंग्स पहले हो चुकी हैं, ये बेकार है, हम इनको नहीं देखेंगे एंड हम अपने लेवल पे काम करेंगे, ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो हमेशा प्रीवियस फैक्ट्स, प्रीवियस फिगर्स को ध्यान में रख के हम लोगों ने अपनी फाइंडिंग, फाइंडिंग्स शुरू करनी है। नेक्स्ट बोला गया है a systematic and scholarly application of the scientific method. तो ये साइंटिफिक, सोशल कोई भी मेथड हो सकता है। एंड ये पॉइंट आपने याद रखना है कि रिसर्च एक सिस्टमैटिक प्रोसेस है, यानी कि एक सिस्टम के साथ हम काम करते हैं, वो सिस्टम क्या होता है, कैसे उसको हम फॉलो करते हैं, ये सब चीज़ें भी हम लोग आगे आने वाले Video Lecture Series में ज़रूर डिस्कस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है ये एक स्टेट ऑफ माइंड है, that means it requires the involvement of entire mind, यानी कि पूरे माइंड में हम, हमें अपने माइंड को एक्टिव रखना पड़ेगा पूरी रिसर्च के थ्रू, कि ऐसा ना हो कि हमारा कोई पॉइंट मिस हो जाए। कभी हमें कोई आइडिया आता है, कब, कब हम उस आइडिया को इम्प्लीमेंट करेंगे, ऐसा ना हो कि कोई आइडिया हमें आज आया, तीन दिन बाद हम इसको इम्प्लीमेंट करने की सोचते हैं, लेकिन तीन दिन में हम भूल जाते हैं कि वो आइडिया क्या था। तो इसीलिए यहाँ पे बोला गया है कि it is a state of mind. Next बोला गया है it acquirement of knowledge is continuous process in human life, ठीक है। सो एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है कि हम लोग नॉलेज जो है जनरेट करते रहते हैं। Research is never ending and ever enlarging systematic process. तो ये है रिसर्च की कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन। सो मीनिंग की अगर हम लोग बात करें रिसर्च में, तो यहाँ पे बोला गया है अगेन कि एक सिस्टमैटिक प्रोसेस है एंड ये एक ऑर्गेनाइज्ड प्रोसेस है। सिस्टमैटिक यही है कि एक सेट ऑफ प्रोसीजर है, एक सेट ऑफ प्रोसेस है जिसको हमें फॉलो करना ही है। एक सिस्टमैटिक, जैसे हम बोलते हैं ना कि कोई भी काम एक सिस्टमैटिक वे में करो तो हमें अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, वही चीज़ यहाँ पे बोली गई है। एक नया पॉइंट यहाँ पे ये है कि it is an attempt to pursue truth through the methods of study, यानी कि हम लोग कैसे स्टडी करते हैं, प्रीवियस फाइंडिंग्स को भी स्टडी करेंगे एंड हम सच ढूँढने की कोशिश करेंगे, अपने ऑब्जर्वेशन के थ्रू हम सच ढूँढने की कोशिश करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम कंपेयर करेंगे प्रीवियस फाइंडिंग्स को अपनी फाइंडिंग्स के साथ, या फिर हम कंपेयर करेंगे, जैसे मैंने आप लोगों को हंगर से रिलेटेड क्राइसिस की बात की, तो हम कंपेयर करेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में या डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ में इसका क्या इम्पैक्ट रहता है एंड कौन से टाइम पे ये लोग किस तरह का जो है इश्यूज फेस करते हैं। तो ये कंपेरिजन और एक्सपेरिमेंट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो जितना भी आप लोगों को ऑब्जर्वेशन है या प्रीवियस एक्सपीरियंस है वो आप लोगों को हमेशा रिसर्च में यूज़ करना ही चाहिए।
नेक्स्ट अब आती है फाइनल जो हमारी ऑफिशियल डेफिनेशंस होती है रिसर्च की। एंड एग्जाम में मैं आप लोगों को बता दूं कि एज इट इज़ डेफिनेशंस भी लिखी होती हैं कई बार, ठीक है। तो आप लोग इन चीज़ों को अच्छे से देख लीजिएगा। एंड अगर आप लोग हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करते हो तो आप लोगों को पूरा हम लोग PDF फॉर्मेट में ये चीज़ें प्रोवाइड कराएंगे, सो that आप लोग अच्छे से टाइम लगा करके इन चीज़ों को पढ़ सको एंड समझ सको। सो रिसर्च मैंने बताया कि सिस्टमेटाइज एफर्ट होता है to gain new knowledge. Research comprises defining and redefining of a problem, यानी कि अगर कोई प्रॉब्लम हम लोगों ने फेस की है तो पहले हम क्या करेंगे, उस प्रॉब्लम को डिफाइन कर देंगे, ठीक है। अगर उस प्रॉब्लम को पहले किसी और ने फेस किया है एंड ऑलरेडी उस चीज़ पे रिसर्च हो चुकी है तो हम उस चीज़ को क्या करेंगे, रीडिफाइन करेंगे, यानी कि हमने उसके बारे में क्या सोचा, क्या समझा, उस चीज़ को हम डिफाइन करेंगे, ठीक है। इसके अलावा हम फॉर्मुलेट करते हैं हाइपोथेसिस को और सजेस्टेड सॉल्यूशंस, ठीक है। तो इसमें हम लोग इवेल्युएट करते हैं डेटा को, कलेक्ट करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं। सो यहाँ पे organisation is very important. Next definition यहाँ पे बताई गई है कि research as the manipulation of things, concepts और symbols for the purpose of generalisation to extend, correct और verify knowledge, whether that knowledge aids in construction of theory or in the practice of an art, ठीक है। सो जो भी नॉलेज हमने कलेक्ट किया तो उस नॉलेज को कहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे, किस तरह से यूज़ करेंगे, वो सब चीज़ें इसमें हम मैनिपुलेट करते हैं, ठीक है। सो ये है रिसर्च की कुछ बेसिक डेफिनेशंस। सो ये जो फीचर्स हैं इसको मैंने यहाँ पे इसलिए ऐड किया है क्योंकि अभी तक हमने जितनी भी चीज़ें पढ़ी हैं, ठीक है, अभी प्रीवियस थ्री फोर स्लाइड्स में हमने जितनी भी चीज़ें पढ़ी हैं उन सब चीज़ों को आप लोग फीचर्स में भी काउंट कर सकते हो, ठीक है। So systematic we have already discussed. So logical का मतलब होता है हर एक लॉजिक हमें यूज़ करना है, ठीक है। लॉजिक का मतलब होता है कि एक प्रॉब्लम है, इसका एक सॉल्यूशन हम लोगों को मिला, तो इसको हम ये देखेंगे कि अगर हम ये सॉल्यूशन अप्लाई करते हैं तो क्या इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा एंड क्या इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। तो हर एक लॉजिक लगा करके हम लोगों को रियल लाइफ चीज़ों को रिलेट करके यहाँ पे काम करना होता है, ठीक है। सो अब बात करते हैं एम्पेरिकल की। एम्पेरिकल का मतलब होता है it should be based on observation. एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है स्टूडेंट्स ये कि जब भी हम लोग अ, बोलते हैं कि हम अपनी ऑब्जर्वेशन और अपने एक्सपीरियंस के साथ कुछ चीज़ को यूज़ करते हैं, ठीक है, तो वो होती है एम्पेरिकल से रिलेटेड। एग्जाम में किसी भी क्वेश्चन में ऑब्जर्वेशन और आप लोगों को एक्सपीरियंस टर्म नज़र आए एंड ऑप्शन में एम्पेरिकल होगा तो आप लोग उसी को सेलेक्ट कीजिएगा बिना सोचे समझे, ठीक है। जैसे कि एग्जिस्टिंग थ्योरी है उसी को अगर हम लोग फॉलो करते हैं तो वो एम्पेरिकल के अंदर आता है, ठीक है। एंड इसमें बोला गया है अनबाइस्ड। अनबाइस्ड का मतलब होता है कि अगर जो हमारा रिसर्च की हमने फाइंडिंग्स ली है तो एज इट इज़ फाइंडिंग्स को ही हमें अपने रिपोर्ट में लिखना होगा। इसमें हम कोई भी बायसनेस यूज़ नहीं कर सकते and should not be जज बेस्ड ऑन जजमेंट्स। ये नहीं सोचना है कि हम इसमें अपनी तरफ से थोड़ी बहुत चीज़ें ऐड कर देते हैं। रिसर्च में ये कभी भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप लोग तो अपनी तरफ से थोड़ी सी इसमें होशियारी कर दोगे कि हमने अपनी तरफ से कोई डेटा ऐड कर दिया, लेकिन क्योंकि जो आप लोगों की रिसर्च को, आप लोगों की थीसिस को चेक कर रहे हैं वो एक्सपर्ट हैं, उन लोगों को ये भी पता होता है कि इस टॉपिक पे प्रीवियस फाइंडिंग्स में क्या-क्या चीज़ें हुई थी, ठीक है। सो इन चीज़ों का आप लोगों ने ध्यान रखना है। एंड, uh, यहाँ पे बात की गई है क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव रिसर्च की। ये बहुत इंपॉर्टेंट एंड बड़ा टॉपिक है, इसको हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए इस चीज़ को हम स्किप करते हैं, राइट। सिग्निफिकेंस है कि क्यों इसको यूज़ करते हैं। लेटेस्ट इंफॉर्मेशन अगर हमें किसी टॉपिक पे कलेक्ट करनी है, ठीक है, एक्सपेंड करना है अपने नॉलेज को। Research builds your credibility and new ideas को अगर हम लोग इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं किसी एक टॉपिक पे लेकर के, किसी एक प्रॉब्लम को लेकर के, तो उस चीज़ के लिए रिसर्च का सिग्निफिकेंस इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अब आता है next topic that is most important, that is characteristics of good research. So research की कैरेक्टरिस्टिक्स में पहला अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे सभी नाम हैं, आप लोग इनको सिर्फ याद रख लीजिए। एग्जाम में कई बार ऑप्शंस में आता है तो आप लोग सिर्फ देख लोगे तो इजीली आंसर कर सकते हो, ठीक है। पहला आता है एम्पेरिकल। एम्पेरिकल मैंने आप लोगों को बताया कि रियल वर्ल्ड एक्सपेरिमेंट्स, ऑब्जर्वेशन या हमारी जो भी एक्सपीरियंसेस होते हैं, पास्ट एक्सपीरियंसेस, उन सब चीज़ों से रिलेटेड होता है ये, ठीक है। सो इसीलिए रिसर्च जो है वो एम्पेरिकल होनी चाहिए। इसमें हम लोग theory building, mathematical and logical reasoning से रिलेटेड काम करते हैं, ठीक है। एंड जो थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट होता है किसी रिसर्च को लेकर के, उस चीज़ को यहाँ पे हम यूज़ नहीं करते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास logical research. So logical research क्या होता है, मैंने आप लोगों को बता दिया कि लॉजिकल लॉजिक्स हमने यूज़ करने हैं कि एक सॉल्यूशन मिल गया, इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या होगा, इसका नेगेटिव इम्पैक्ट क्या होगा, ठीक है। यानी कि, अ, जो लॉजिकल होता है ये हमेशा डिसीजन मेकिंग से रिलेटेड चीज़ होती है। जहाँ पे भी टर्म डिसीजन मेकिंग नज़र आए, लॉजिकल रिसर्च को आप लोग करेक्ट आंसर सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। इसमें हम लोग लॉजिक्स लगा के डेटा को कलेक्ट कर, कर सकते हैं, सो that हम लोग क्या करें, अ, न्यू क्वेश्चंस को, अपने न्यू सॉल्यूशंस को ढूंढ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है साइक्लिकल। सो साइक्लिकल प्रोसेस है, ये कॉन्टिन्यूस साइकिल होता है, यानी कि रिसर्च में हमने पहले पहला फेज किया, दूसरा किया, तीसरा किया, चौथा किया एंड पांचवा किया, ठीक है। तो ये प्रोसेस पूरा इसी फ्लो में काम करेगा। एक सॉल्यूशन मिलेगा, दूसरा प्रॉब्लम आ जाएगा, दूसरा प्रॉब्लम सॉल्व होगा, तीसरा प्रॉब्लम आ जाएगा। तो ये एक साइक्लिक प्रोसेस होता है, ठीक है। सो, इसमें क्या होता है, it starts with problem and end with another problem. मैंने आप लोगों को बताया कि एक प्रॉब्लम से शुरू होंगे, उसका सॉल्यूशन मिलेगा, तब को दूसरा प्रॉब्लम आप लोगों के सामने आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास जैसे साइक्लिक के स्टेजेस होते हैं डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है, उनको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आता है एनालिटिकल, कि किस तरह से हम लोग, अ, एनालाइज करेंगे कि क्या हमारा डेटा अभी है, क्या आने वाला डेटा है, ठीक है, किस तरह से हम लोग उसको सॉल्यूशन उस चीज़ का प्रोवाइड कराते हैं।
नेक्स्ट आता है critical research. So critical thinking यानी कि जो हमारा कोर एकेडमिक स्किल होती है अंडर ग्रेजुएशन पे या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन टाइम पे जो हम लोगों के दिमाग में बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, उन सब चीज़ों को भी हमने याद करना है कि येस ये क्वेश्चन उस टाइम पे भी था एंड ये क्वेश्चन यहाँ पे किस तरह से हम आ, हमारे सामने आया है एंड कैसे हम इस चीज़ को फाइंड आउट करेंगे। So critical research is a loosely defined genre of social inquiry whose central theme involves the problemization of the knowledge. Next आता है मेथडोलॉजिकल। सो दिस प्रोसीजर, इस प्रोसीजर में क्या होता है, it is a way in which the researcher arrange, develop, जहां पे भी आप लोगों को टर्म मिलती है ना, arrange, develop, modify any technique, ठीक है, तो वो प्रीवियस रिजल्ट पे भी हो सकती है या अपनी अभी फाइंडिंग्स पे भी हो सकती है, वो सब आता है मेथडोलॉजिकल के अंदर, ठीक है। सो ये भी एक सिस्टमैटिक मेथड होता है। नेक्स्ट आता है रेप्लिकेबल। सो रेप्लिकेबल का मतलब होता है कि replicable keeps researchers honest and can give readers confidence in research. इसके अलावा researchers are agreeing to replicate, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है feasible. So feasible research questions can be answered. The feasibility of research questions focus on objective aspects of the immediate empirical and clinical environment. And last आता है हमारे पास एथिकल। सो एथिकल जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसमें नंबर ऑफ रीजंस आते हैं, एक ही क्वेश्चन के बहुत सारे रीजंस हमारे पास है। अब हमें ये देखना है कि हम लोग किस तरह से एंड कौन से रीज़न को अटेम्प्ट करेंगे। इसमें डेटा गैदरिंग होता है, वॉलेंट्री पार्टिसिपेशन होती है एथिक्स के थ्रू, ठीक है। एथिक्स का हिंदी में मतलब होता है नैतिक, ठीक है, जो नैतिकता होती है ना, बेसिक नैतिकताएं, वो आती है यहाँ पे, जैसे कि रिपोर्टिंग, प्लेगरिज्म नहीं होना चाहिए। प्लेगरिज्म का मतलब क्या होता है? प्लेगरिज्म का मतलब होता है डुप्लीकेसी नहीं होनी चाहिए। तो ये रिसर्च एथिक्स एक सेपरेट टॉपिक है, ठीक है, यानी कि कौन-कौन सी नैतिकताएं हैं, कौन-कौन से बेसिक रूल्स हैं जो कि रिसर्च में हमें ध्यान में रखने चाहिए। नेक्स्ट आता है रेलेवेंट। सो रेलेवेंट होना चाहिए, यानी कि जिस टॉपिक पे हम लोग रिसर्च करना हमने स्टार्ट किया है, हम लोग अपने टॉपिक से भटके ना, हमेशा उस पर्टिकुलर पॉइंट को ध्यान में रखें, ठीक है। तो ये है रिसर्च के कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स। तो स्टूडेंट्स आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप ये पूरा कॉन्सेप्ट आप लोगों को बिल्कुल क्लियर है। एंड इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई डाउट है, किसी और टॉपिक को ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हो, तो आप लोग कमेंट करके हमें बता सकते हो, हमारी टीम डेफिनेटली आपकी हेल्प करेगी। So thank you so much for watching this video and all the best.